कि सुनो भाई देखो लास्ट लास्ट में जो हमारे पास टॉपिक था ना वह मैंने तो मैं क्या कि एक सिंपल सा कोशन कर आए था ठीक है और उस को संस के अंदर क्या था कि मैंने तुम्हें एक मैथड से खाया था वही जो हमारे पास SLM मेथड़ था इस ट्रेट लाइन अगर हर साल करतें को बेच दूँ अगर ऐसा करतें को कि मैजशन को बेच दूँ अगरgener instagram कि मैं मसीन को बेच दूँ ठीक है तो भाई उस टेम क्या होगा ठीक है ये मान के चलो की 10 लाग की मसीन थी ठीक है तो मैंने किया कि उस मसीन को बीचे बेच दिया ठीक तो उस टेम क्या होगा ठीक है मैं अगर ये बोला कि भाई प्रॉफिट होगा ये लॉस होगा वो सारी की स profit हुआ ठीक है या फिर लॉस हुआ तो इस तरह हमें क्या देखना है वह समझ के चलो ठीक है या देख जाओ तो भाई अब जो तुम्हारा पर नेक्स्ट टॉपिक है वह डालो और सेल एंड परचेज आफ मसीनरी या फिर असेट्स तो सेल एंड परचेज आफ असेट्स जो हमार पास सेल एंड परचेस अफ असेट्स है सबसे पहले हमें सिम्पल केकलिसन करनी आनी चीए ठीक है क्योंकि तुम एक्शाम में अगर एककाउंट्स मनाने बैठ गये ना फिर तुम्हारे accounts बने जाना है और कुछ नहीं होगा ठीक है तो पहले हम क्या simple तरीके से देखेंगे यह profit हो रहा है कि loss हो रहा है profit हो रहा है तो कितने का हो रहा है और loss हो रहा है तो कितने का हो रहा है ठीक है यह सारी की सारी बात आनी चाहिए अगर इस बात में कोई अटकता है ठीक है समझो एक्जाम में अच्छे कास माक्स अपने खोलेगा इध्यान रखना ठीक है सुरो तो पहला मेरे पास कहा है कि यहाँ पर हमारे पास कहा है कि in case of sale यहाँ पर्चेस के बारे मैं पढ़ा चुका हूं पहले बाते होती है ठीक हमताब कि पहले सेल के बारे मैं पढ़ रहा हूं फिर पर्चेस के बारे मैं पढ़ा हूं देखुँ in case of sale of any fixed assets in case of in case of sale of any fixed assets we assume the following किन-किन बातों का हमें यह फिर देख जिया फिर यह मालो वी कीप कि दा फॉलवइंग पॉइंट इन माइन ठीक है मतब कि अगर हम डैप्री सिशन चार्ज मतब कि अगर हम किसी भी असेट्स को बेच रहे हैं ठीक है तो हमें किन-किन बातों का ध्यान रखके चलना है ठीक है सबसे पहली बात हमारे पास है वो है दूसरी चीज हमारे पास actual value of assets तीसरा हमारे पास है profit और loss on sale of assets ठीक है भाई जो भी हमें profit या loss हुआ है on sale of assets यह सारी की सारी बात के बहुत है प्ता हो नीची ठीक है देखओ लेकिन इन बातों को समझने के ना वई सबसे पहले हमें कुछ कुछ words सीखने ठीक है ठीक है पहले जो हमार पास words है ताफ पर anum ठीक है देहिए हमार पास क्यागी था पहला word जो है दूसरा में बुलों की हां फियरली है इसका मतलब क्या आधा साल होता है ठीक है अधा साल है ठीक है कि उसके बाद अगली बाद चुस्मझनी एक होता पर मंत भही मंत का बदब क्या है भही मालो परतेक महीना ठीक है भही लास्ट की बात हमें समझनी है पर क्वाटर ठीक है क्या हमार पास पर क्वाटर अब सुनो भही देखो एक न जो तुम्हें बात समझनी है वो होता क्या है सबसे पार तो इ Caleb पूरी बोतल होती है तो उसके वाहर पाar है उसका अगर अधिक्स होटर आधल मेलते ना शुताने तो इसका मतलब किया है तो इसका मतलब पहले तो अगर ना यह सारी जो वर्ड अगर हमारे पास आते हैं तो हमें समझ जाना इसका मतलब क्या है ठीक है आप सुनो जो भाई तुम्हें जितनी भी में बाते बता रहा हो ना वह पहले समझ के चलना है ठीक है पहले मतलब क्या है यहां पर क्या सिंपल्स आप calculation of profit or loss on sale of fixed assets ठीक है भाई हम किस इच की calculation सीख रहा है calculation of profit and loss किस इच पे on sale of fixed assets ठीक है यह बास में आ रही है हम क्या सीख रहे है calculation सीख रहे है किस इच की profit or loss की on sale of fixed assets ठीक है जो हमार पास fixed assets है ठीक है उसको अगर हम बेचते हैं अगर मैं अपनी कोई भी जो fixed assets है अगर मैं इसको बेच रहा हूं तो मुझे कितना profit यह फिर कितना loss होगा इस चीज की calculation करना सीखते हैं देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे भाई हम यहां देखेंगे कि जो value of assets है value यह फिर मालो cost of assets cost of the assets ठीक है assets की जो value है वो कितनी है भाई मेरे पास जो भी होगी होगी ठीक है इस मेंसे न तुम्हें क्याए कि minus करना है depreciation depreciation of all year ठीक है जो पूरे पूरे साल का depreciation है हमें क्या है कि वो minus करना है ठीक है तो जो भी हमार पास depreciation आगया उसको क्या कर दो यहां से minus minus करने के बाद सुन्जो मेरे पास क्या दाएगा value of assets after deducting depreciation मतब कि हमारे पास assets की कौन सी value है बोल सकते है net value of assets net value का मतब क्या हो जाता है depreciation minus करने के बाद जो value बसती है न उसी को बोलते है net value तो मेरे पास अब क्या दाएगा है हापे जो भी value आएगी वो क्या होगी net value of assets ठीक है भाई assets की net value यह आगई अब समझो भाई जितना भी मेरे पास होगा इसमें से तुमारा जो sale price होगा ठीक है जो भी तुमारे पास यहाँ पे आया है इसमें जो तुमारा sale price होगा ऐसे बोलते न कि भाई जो तेरी मसीने इतने इतने लाग की बिग गई यह फिर मालो इतने हजार की बिग गई ठीक है तो इसको माइनस कर दो ठीक है अब सुनो यहाँ पर क्या करदेंगे लेस करेंगे क्या चीज यहाँ पर sale value of assets ठीक है जितना हमने बेचा है न वो यहाँ पर माइनस कर दो अगर तुमारे पास यह balance आया negative ठीक है अगर balance negative आता है तो क्या होगा और अगर balance जो है मेरे पास positive आता है तो क्या होगा ठीक है भाई देखो अगर balance तुमारा positive आया हम क्या समझेंगे कि भाई देखो जैसे मैं हम बोलाओ कि यहाँ मेरे पास है मैं दोनों के एक example ले रहा हूँ मालो उपर मेरे पास लिखा था 10,000 ठीक है नीचे जो जितने का मेरा विकारा वो मालो 13,000 रुपे की विग गई है मसीन ठीक है तो मतलब क्या नीचे माइनस का आ गया भाई 10,000 की मसीन थी यह क्या मेरे पास value of assets इतने की बची थी मेरे पास depreciation माइनस करने के बाद ठीक है बहुत समझ जा हूँ है आपे जो value of assets थी वो कितने की बची थी 10,000 की ठीक है मैंने इस message क्या है की minus क्या sale value ठीक है जो जितने की मेरे विकी ने 13,000 रुपे की विकी है यह तीन हरगा क्या हो मेरे पास profit नहीं होगा बताओ अगर मेरे पास कहेगी 10,000 की मसीन थी ठीक है जो मेरे पास value थी मसीन की वो थी 10,000 की भई 13,000 रुपे की बिग गई हो तो मेरे पास profit आएगा क्या समझना है अगर negative आगे तो profit है ठीक है दूसरी बात देखते है पॉजिटिव का अगर आए तो ठीक है इसके इसका जोने हम देखूँ जैसे मालो मेरे पास जो है value of जो assets है ठीक है value of assets मालो 20,000 है ठीक है इसमें से less कर दो sale value ठीक है जो मेरे पास sale value है ठीक है वो यह मान के चलो कि भई जो 17,000 है ठीक है कितने की भी क यह 15,000 का बिग्या तो यह कितना है मेरे पास भाई यहां पर जो मेरे पास है पांच जार नहीं आ जाएगा तो जो मेरे पास loss है ठीक है loss कितने का होगा loss on sale ठीक है इतना है यहां पर profit on sale है बताओ इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है देखो तुम्हें ना इन सब के अंदर सब से important बात समझनी क्या है भाई वो तुम्हें ना इसके अंदर बहुत दिक्कत आ सकती मेरे हिसाब से थोड़ी सी दिक्कत आएगी चारू ठीक है दिक्कत नहीं आए तो बहुत बात है देखो दो जो दिक्कत है ना दो जनों को नहीं आएगी ठीक है किसको एक तो ऐसे जिरक अच्छे से आ रहा होगा दूसरा ऐसे जो पढ़ेंगे नहीं ठीक है तो देखने ना किससी कैसी दिक्कत है इतना होगा पूरा ठीक है अब सुनों भाई अगली बात और समझ जाओ मैं इसका एक एक्जामपल लेकर चल रहा हूं ठीक है भाई मेरे पास जो एक्जामपल है एक कोशन के फॉर्म लेकर रहा हूं ठीक है यहाँ पर मेरे पास है कि राम परचेज और मसीनरी अन फॉर्स्ट ऑफ अक्टूबर फॉर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी ओफ रुपीज सेवन लेक्ट साथ लाग की बसीन खरी दी है एंड स्पैंड इस्पैंड रुपीज वन लेक्ट अन इट्स इंस्टॉलेशन ठीक है फाई जो और मेरे पास क्याहाँ पर खर्च के हैं एक लाग रुपए इंस्टॉलेशन पर है डैप्रिशेशन इस प्रोवाइड़ एड़ डारेट अफ टैन परसेंट अड़ डारेट अफ टैन परसेंट पर एनम अकॉर्डिंग तो SLM method कौन सा method है भाई स्ट्रेट लाइन method से कर रहे है तो कह रहे हैं तो कह रहे हैं कि useful life useful life of the machinery is two year useful life of the machinery is five year ठीक है जो अबार पास useful life के दर नहीं है उसकी पांस साले five year है ठीक है उसकी बाद अगला कह रहा है कि ram sold ram sold the machine ram sold the machinery on on 31st March of 1 1 31st March जो FAB डालो भाई FAB का मन्त कितने हैं 28 को मान्रों यह फिर मालों शुनो shaped कि राम सोल दा मसीनिरी और दा कि एंड ऑन ओया शॉट है तुकर इंद ऑफ है मैं शॉबराइब iki मसीन को बेच देगाई यह ठीक है कि रहे कि of rupees कितने का बेचा भी वह मालों उसने एक लाग का बेच दिया या फिर एक लाग 20,000 का है ठीक है एक लाग 20,000 का बेच दिया ठीक है यहाँ पर तुमसे बोल सकता है find find the loss or gain on sale of assets ठीक है या फिर भाई मसीन एंड प्रिपेर मसीनरी एकाउंट एंड डैप्रीसेशन एकाउंट भाई यह हमार पास स्कूशन है पहले स्कूशन को नोट डाउन कर लो ठीक है उसके बाद नहीं यह सारा रॉफ करके फिर आए करवाऊंगो ठीक है स्कूशन के अंदर करना क्या है ठीक है सबसे पहले जो तुम्हें मैं मैंने बात बताया थी ना वह क्या कहती कि मैं जो भी इनकी वैल्यूस वगर है पहले उनको लिखवा दे रहा हूं ठीक है तो जो था राम ने मसीनरी ब Legs करें थी और 1 लुफ सब्सक्राया साथ लाग्याख करिए तो अब था भाईज करें ूपर को था वो थी 7 लाग्या फिक है आपक इसरों क्या कि अब ऐसरींद कर दो क्या करते है कि देप्री शहान और ड्रेफ समस्राण चार्ञ़ पार इंस्टोलेशन says charges कितना है रखने को सिसी कि दूज कि यह पुछ कॉछ्चकश redo ok QC NFC थीथिड़ी इस पर और को यह करचात हमलूद Norman, मिमें आट लाकी इस पर कोई और करचा ऐखे तक हूए भी तक है और जो मेरे पास कहें कि जो मैंथर है ठीक है मैथर क्या है है एक मैंथर ऑफ डैपरी से और एकित के हिसाब से बाई एट अर डिरेच टैन परसेंट पर एनम के साब से ठीक है हर साल है कितना भाई 10%. उसके पास जो हमार पास useful life of the machine है वो कब है पास साल किये पाच है ना पास साल है ठीक है तो useful life of machinery वो है भही हमार पास five year ठीक और जो हमने उसका sold कप कर दी है अगला है जो डेट डाल दो ठीक है डेट और जो अगला है जो डेट डाल दो ठीक है देट of sale ठीक है वो मालो एंड ओफ फैब 2023 ठीक है बहुत कभी भी हम को सब्सक्राइब करते हैं ना सबसे पहले क्या है चोटे से उम्हार पास समरी हो थी पहले मिसको बनाते हैं ठीक है उसके बाद देखते हैं कि करना क्या आगए ठीक है तो सबसे पहले हम क्या करते की उसने क्या ब बनाना है हमें फाइंड करना है लॉस और प्रॉफिट अन छील फ मसी कि बना रहें मसीनरी अकॉंट बनाने के बाद हमें अगला क्या करना भी जो लास्च में बनाना है डापरिसेशन अकाउंट बनाने ठीक है तो देखो इसके आगए तो सबसे पहले छोना मुपरिपेर कर date, particular, amount, date, particular, फिजा के last में amount, ठीक है भाई, इस तरीके से है, क्या पहला, date, particular, amount, date, particular, amount है, ठीक है, यहाँ पर debit और यहाँ पर credit, ठीक है भाई, date पर देखो, सबसे पहले हम इसको बनाते है, ठीक है, फिर जो बात रहेगी, depreciation account बनाने की, ठीक है, वो तो तुरंत बन जाता है, मेरे पास कहाँए, 20-20, 1st October, ठीक है, तो 20-21 of October को है, ठीक है, तो भाई, मैंने कितने… टोटल मर्सीन, कितने 8 लाग की हो गई, कैसे खर दिए भाई पर पासे मालों बैंक से खरें तक है तो टो बैंक के काउंट साथ लाक है अब प्लस में क्या मेरी काम करूंगा प्लते हो द्पर दिखतिक और चोका dealers हिए खरी वैट कह उसे तो मेरे पास 5 prakt zeker है तो अब यूण मिरे पास उट्ट तो घ्यान अकना हमेरे डेट को ध्यान रखते हुए चलना है ठीक है देखो जब भी कोई अगला काम करूँगा पर देखो कोई डेट तो नहीं उसकी ठीक है डेट में पास किया सिफ एक ही डेट है वो भी कब है फरवरी के एंड में 2023 को है ठीक है अब सुनो तो पहले क्या करूँगा है यहां पर मेरे पास जो है 2021 के 31 में ठीक है जो 31 मार्च होगा उस्टेम के आएगा पहले बाई डेप्री सेशन ठीक है बाई डेप्री सेशन अकाउंट तो आठ लाग पे 6 महीने का लगा रहा है ठीक है बास में बा सबसे पहले कि मेरे पास क्या है सबसे पहला जो देखता हूं कि मेरे पास जो है फस्ट कैलकुलेशन मतलब की जो पहली जो मेरे पास नोट है ठीक है वह है डेप्री सेशन calculation of depreciation है calculation of depreciation for 6 months ठीक है तो भाई 6 महीने का जो मेरे पास depreciation आएकर वो निकालेंगे तो मेरे पास क्या है 8 लाग 8 लाग को गुना कर तो 10 से भाई क्योंकि rate of depreciation कितना है 10% है न और फिर 6 महीने के लिए क्योंकि देखो यह आपे अक्टूबर आ रहा है ठीक है, अक्टूबर का पूरा महिने ये उसकिया है, पिर नवंबर, डिसमबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, तीन और तीन टोटल कितने हैं, 6 महिने हो गए, ठीक है, तो हम कितने महिने के करेंगे, 6 मटे में 12, ये से कट किया 2, 0 से, 0 कट रहा है, और इ लाइन्स by balance CD ठीकहे CD हां साट लाइव पास साथ ए छीक है तो बेहां बास साथ लाइब कर तो इसको 8 लाइब का है ठीकहे है तो भी कितना देख सिवも चांथ जो चुछ ठीक है देखो अब मेरे पास का यहीं डेट यहां पर आजा है कि 2021 2021 वह भी कब है फ़र्स्ट अप्रेल तीक है फ़र्स्ट अप्रेल है क्या लिखेंगे टू कि बैलेंस बीडी ब्रॉट डाउन ठीक है कितने का भाई साथ लाख चाथजार कर ठीक है डैंप देखो मैंने क्या आपट है था कि हमें स्टार्टिंग क्यां पतला नहीं होता चैमले ठीक है अब कहा है पूरे साल का कितना लगा होगा खरले ट्क है 7 अप च्राटिंग जो अलगा हूगा ऑगा तो सबसे important यह है कि हम जो पूरे साल का depreciation लगाएंगे न वो इस आठ लाक वाले पर होगा ठीक है तो आठ लाक वाले पर कितना आएगा अस्ती जार ठीक है एस सिंपल निकालेंगे न भाई जो दूसरा मेरे पास calculation of depreciation for one year ठीक है एक साल के लिए जो मिरे पास depreciation है वो कितना आजाएगा पहले वह यह आठ लाक जो मिरे पास कहा है कि आठ लाक है इसको 10 बटे में 100 तो कितना आ गया 80,000 एक साल का जो depreciation कितना होई 80,000 आजाएगा यहाँ पर क्या लिखूंगा 2022 आएगा न 2021 है तो यहाँ पर मिरे पास कहा है 2022 हमें देखना है अपरेल के बाद पूरा एक साल कब होगा 2022 में होगा और भाई कौन सी डेट है 31st March ठीक है तो 31st March है मिरे पास तो यहाँ पर क्या है depreciation by depreciation account 80,000 ठीक है यह बारा मिरे पास भाई 80,000 जाके है by balance CD carried down है ठीक है तो क्या करेंगे भाई 80,000 माइनस करते है 7,60,000 कितना है 6,80,000 यहाँ आगे 6,80,000 अब इसका क्या है भाई totaling कर दो तो कितना है 7,60,000 यह करते हैं हमने इसकी totaling ठीक है उसके बाद इधर भी करता हो total 7,60,000 ठीक है उसके बाद देज़ा है उसका balance अब मिरे पास क्या है 2022 आएगा 2022 और फिर 1st April ठीक है तो 1st April मिरे पास क्या है 2 balance BD 2 balance BDA कितने का भाई 6,80,000 का है ठीक है तो इस side मिरे पास देखूँ अब ना यहां देखो 2022 है यहां फोकस कर दो सब्सक्राइब सब्सक्राइब अलग से बोलू है तो हमार पास गया भाई अब जो अगली डेट के आएगी देखो 2023 की डेट आ रही है हमें इस कहां पर मसीन बेच रहे हम 2023 फैब के महीने में तो depreciation कहा तक लगेगा फैब तक 29 फैब ठीक है बता कि 29 फैब लेकि चल रहा है माल लो तो यहां पर पहले निकालेंगे depreciation by depreciation account अब सुनो जो तीसरी calculation मेरे पास आएगी न वो है calculation of depreciation ठीक है कितने मन्त के लिए भाई देखो पहला पूरा अपरेल मैं जून जुलाई अगज सेप्टेमबर अक्टूबर नवंबर दिसमबर जनवरी फरबरी कितने एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा भाई ग्यारा भाईने का depreciation लगाना है में ठीक है क तो calculation of depreciation for 11 months ठीक है तो पहले वही किस में निकालेंगे आठ लाग में निकालेंगे न यहां पर आठ लाग गुने में 10 बटे में 100 है ठीक है पर क्या 11 अपन में 12 है ठीक है जीरो से जीरो और इस जीरो से एक जीरो तो भाई इसको आप करना कितना आएगा कोई जना करें स्प पटे हैं 12 11 से मेरे करें कितना आएगा 88 एक दो तीन चार तो आठ लाग कितना आ रहा है अठासी जार इसको डिवाइड कर दो भाई 12 से ठीक है तो जो मेरे पास है 8 8 इतना है तो भाई इसको डिवाइड करो 12 से तो क्या है 12,2,2 बहत्तर और बहत्तर 16 12 44 चार बचले है जी रो तो बारकम बार बारती चार कर त्थिस 335 सुने हैं यहां पर यहां पर जाए इन थ्री त्री इतने बाएं ठीकना रहे हैं 73333 पॉइंट 33 आगे जाता रहेगा तो कितना आगा मेरे पास 73334 लिख दो तो भाई depreciation कितने का रहा है 73334 पॉइंट के बाद बढ़ जाता ना कितना आगा मेरे पास 73334 ठीक है कितना balance बच रहा है by balance CD कैसा निकालेंगे 68,000 में से 73334 इसे minus करो 10 में से 4 गया तो 6 9 में से 3 गया तो 9 में से 3 गया तो 6 9 में से 3 गया तो 6 और 7 में 7 चला कि बुरा 0 ठीक है 6,0,666 ठीक है तो कितना बच शे लाग 6666 ठीक है इतना आ रहा है अब सुनो यहाँ पे सबसे पहले एक बात देख जाओ यह मैंने balance cd भी लिखना नहीं है में ठीक है important बात क्या समझनी है वो देखो हमने कितने की machine बेज दी वह यह balance cd है नहीं भी मैं सर्फ यहाँ पर लिखा है समझाने के लिए देखो भाई हम इसी date को sale कर रहे है मसीन को इसी date को sale कर रहे है न तो भाई यहाँ पर मेरे पास आजाएगा by bank account ठीक है कौन सा account आएगा भी bank account और कितने का बेच रहे है एक लाख 20,000 का ही तो हो रहे है न हमने कितने की बेची machine एक लाख 20,000 की बेची है तो हमें देखो अमना loss कितना हो रहा है loss कैसे निकालेंगे loss symbols है मेरे पास यहाँ पर ही बालो calculation of loss on sale of machinery ठीक है तो क्या है यह बस calculation of loss on sale of machinery है तो पहले value देखते है कितनी है value of machinery वही net value ठीक है कितने की थी बाई जो मेरे पास है 606666 ठीक है अधा कि 6,66666 है उसमेंसे less कर दो sale value sale value of machinery कितने की बाई एक लाख 20,000 की है ठीक है कितने की एक लाख 20,000 माइनस करना कितना आएगा यहाँ पर यहाँ पर पहले 6,666 और फिर एक बाई उच्छे आ गया फिर दस मेंसे दो गया तो यहाँ पर आ रहा आठ और पांच मेंसे एक गया तो चार ठीक है तो loss कितना है मेरे पास loss on sale of machinery कितने का भई चार लाख 6,666 तो loss यहाँ लिख दो by profit and loss account by profit and loss account यहाँ पर क्या हो है भई हमें loss on sale हुआ है तो कितने का है चार लाख 6,666 तो यहाँ पर यहाँ पर पास पहला आएगा चार लाख 8,000 और यहाँ पर भी 6,80,000 बताओ इन बातों मैं देख दो निया भई किसी को सुनो यह हमारा बन गया भई machine recount और यह हमारी हो गई जो working note है यह सारे के सारे ठीक है यह था working note बताओ कि पहला दूसरा तीसरा यह वर्किंग नोट चौथा ठीक है बताओ कितनी बात पर सबको समझ में आ रही है ठीक है कोई देख तो नहीं है इसके अंदर अब जो नेक्स्ट है वो बना रहा हूं मैं है depreciation depreciation account है थीच है तो बहुत डेट पर्टीकूलर लेजर बहुत हो अब होगा और यह हमाले है ठीक है डेट कि तो ज्यादा लंब जाए हुना है कि पार पर देट पर्टीकूलर एमाउंट फिर में पास दुबारा देट परटीकूलर बदेट पर्टीकूलर तो जाके हमार पास है, amount है, ठीक है, तो क्या करेंगे, पहला यह है मेरे पास, date, particular, amount है, तो देखो भई, यह मेरे पास आगे है, debit side, और यह वाला, credit side, ठीक है, सबसे जो मेरे पास, पहला depreciation कब लगा है, 31st March 2020, तो 20, 21st, 31st March, ठीक है, और कितने का depreciation है भई, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, 2 machinery account लिखते हैं न, 2 machinery account, पहला depreciation हमार पास है, 40,000 का, कहाँ ट्रांसफर होता है, profit and loss, same date को, 20, 21st, 31st March, ठीक है, तो क्या कर देंगे, इसे, by profit and loss account, यह होगे भई, हमरे पास, 40,000 टांसफर, यह क्या है, इसको close, ठीक है, यहाँ भी क्या है, मेरे पास, 40,000 इसको कर देंगे, हमने आपे, close है, ठीक है, अब सुनो, उसके बाद, जो next date है, वो कब की है, भाई, जो debison लगा है मैंने, वो है, 2022, 2022 है, और 31st March की date है, ठीक है, 31st March की date है, तो क्या लिखेंगे, आपे दुबास, to machinery account, वो कितने का भाई, 80,000 का है, ठीक है, इसको क्या कर देंगे, अब ट्रांसफर करेंगे, तो 2022, क्या लिखेंगे आपे, 31st, 31st March, by, by profit and loss account, by profit and loss account है, ठीक है, तो भाई, हमार पास क्या जो, कितने का है, 80,000 का ही है, तो यहाँ पर save कर दो close, ज्यादा नहीं चलिक दिया, ठीक है, बताओ, परली बात में देखेंगे थे किसी को, जो 80,000 का है, यहाँ पर last का है, मेरे पास 80,000 है, ठीक है, ठीक है, अब ना जो सबसे important बात मेरे पास क्या आती है, ठीक है, मेरे पास 80,000 लग दिया, last वाला चु 2023, 2023, 29 of Feb, ठीक है, क्या है, मेरे पास 2, machinery account, कितने का भई, 73334, ठीक है, 1334 है, ठीक है, तो यहाँ पर same date आएगी, 2023, 29 of Feb, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे भई, by profit and loss account, तो कितना है, 73334 है, भई, last मैं close कर दो, इसको simple, 73334, और इस side का भी, 73334, देखो भई, यह सारी की सारी बात मेरे पास पड़ती है, मैंने इसको इस speed missile बना दिया है, क्योंकि मैंने तुम्हें last class में यह सिखा दिया था, ठीक है, बस इसमें अभी नई बात आज क्या सिखी, हमने profit or sale on, बातुद कि, हमने सखे, profit or loss on sale of machinery, ठीक है, मतब कि, अगर हम किसी assets को बेजते या खरीदते हैं, ठीक है, तो उस पे हमें क्या loss होता है, next class में हम करेंगे purchase वाला scene, ठीक है, कि यह बीच में purchase करेंगे, फिर sale करेंगे, फिर purchase करेंगे, फिर sale करेंगे, ठीक है ये सारी बात होगी